देश में राष्ट्रपति चुनाव को लेकर राजनीतिक गहमागहमी बढ़ गई है, क्योंकि अब विपक्ष ने यानी यूपीए ने यह तय किया है कि वो भी अपना साझा उम्मीदवार मैदान में उतारेंगे। अभी तक ये लग रहा था कि राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए का जो कैंडिडेट होगा वो पूर्ण बहुमत से जीत जाएगा, लेकिन अब एक नया ट्विस्ट आया है, क्योंकि इसमें कई दल ऐसे हैं जो एनडीए के साथ अभी तक दिखाई दे रहे थे और ये लग रहा था, हालांकि अभी चुनाव की प्रक्रिया थोड़े दिन बचे हुए हैं, लेकिन अभी तक जो दिख रहा है वो ये कि सत्रह दल जो mamata banerjee के बुलावे पर दिल्ली में उनकी मीटिंग में आए थे, उन्होंने एक तरह से तय कर दिया है कि वो अब अपना एक साझा उम्मीदवार मैदान में उतारेंगे और एनडीए का जो भी कैंडिडेट होगा उसको ये चुनौती देंगे। यहां आपको बताएं, अब मामला दिलचस्प हो गया है और mamata banerjee समेत मल्लिकार्जुन खड़गे, इसमें कई सारे विपक्षी नेता मिलकर के, जिनमें सत्रह दल शामिल हुए थे, उन्होंने कुछ नाम तय किए हैं और उसमें एक नाम आया है गोपाल कृष्ण गांधी, जो कि महात्मा गांधी जी के पोते हैं, और एक हैं फारूक अब्दुल्ला, जो कि कश्मीर के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। ये दो नाम अभी यूपीए की तरफ से, यानी जो Congress के तत्वाधान में या उनकी अध्यक्षता में कहिए, उनकी अगुवाई में कहिए, जो विपक्ष इकट्ठा हुआ है, उस विपक्ष ने इकट्ठा होकर के ये तय कर दिया कि अपना वो साझा उम्मीदवार मैदान में उतारने वाले हैं। अब इसका मतलब ये हुआ कि एनडीए का जो उम्मीदवार होगा उसके लिए अब वोटिंग होगी और ये वोटिंग का टाइम आपको बताएं जो है उन्नीस जून को राष्ट्रपति पद के लिए नामांकन होगा, अट्ठारह जुलाई को, अट्ठारह जुलाई में ये चुनाव होना है राष्ट्रपति पद के लिए और इक्कीस जुलाई को मतों की गणना की जाएगी। और यहाँ अभी तक के जो आज के आंकड़े हैं, अगर मैं कहूँ mamata banerjee की मीटिंग के बाद कैसे हालात दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि बेशक कुछ दल आए नहीं हैं, जैसे कि आपको बता दूं आम आदमी पार्टी वो mamata banerjee के जो मीटिंग बुलाई गई थी उसमें नहीं आई थी, बाईस दलों को चिट्ठी लिखी थी, सत्रह दल आए हैं। लेकिन अगर मैं सारे दलों को मिला भी दूं, मतलब बाईस के बाईस पूरा विपक्ष अगर मिला दें, तो उनका जो वोट का परसेंटेज है, यूपीए का जो वैल्यू है, वो वहीं एनडीए के पास जो है अभी तक पांच लाख पैंतीस हजार वैल्यू है। ये आज की स्थिति है। अब इस स्थिति में अभी आपको बता दें, जीत के लिए अभी भी एनडीए को तेरह हजार मत और चाहिए। ये तेरह हजार जो मत चाहिए वैल्यू एनडीए को, इसके लिए आपको बता दें राजनाथ सिंह जो कि रक्षा मंत्री हैं, एनडीए की तरफ से इनको कहा गया है कि ये बाकी दलों से बात करें। इसी तरह भाजपा के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा, उनको ये जिम्मेदारी दी गई है और इस जिम्मेदारी को निभाते हुए राजनाथ सिंह जी ने तो बाकायदा आपको बताएं Sharad Pawar जी से बात की है, इसी तरह mamata banerjee से भी बात की है, जो यूपीए का अगुवाई करके और वो एक कैंडिडेट उतारने की बात कर रही हैं, जो विरोध करने की घोषणा कर चुकी हैं, लेकिन फिर भी राजनाथ सिंह ने अपने तरीके से उनसे बात की है। इसी तरह माना जा रहा है कि Shiv sena से भी बातचीत की जाएगी और चुनाव के आने के टाइम तक ये माना जा रहा है कि एनडीए को जो तेरह हजार वैल्यू की और ज़रूरत है वो वैल्यू उसके पास हो जाएगी, ऐसा चांस दिखाई दे रहा है। लेकिन क्योंकि अभी जो चुनाव है वो 18 जुलाई को है, इसीलिए अभी समय भी है और इस समय के आते आते क्या परिवर्तन होता है ये देखना होगा। और आपको बताएं, यहाँ बहुत ज़्यादा जो असर पड़ेगा वो ये कि एनडीए की तरफ से कैंडिडेट कौन होता है, इस पर भी बहुत सारी निर्भरता है। जिस तरह से हमने देखा कि एपीजे अब्दुल कलाम, उनको एक बार एनडीए जब अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे उस समय उतारा गया था और वो विजयी भी हुए थे। कई लोग इस तरह से पार्टी जो होती है छोटी पार्टी, वो कैंडिडेट को देखकर कौन कैंडिडेट होगा इसको देखकर भी वोट करती हैं। यहाँ आपको ये भी बता दूं कि इस सब में जो एनडीए के पास अभी तक हैं वो जेडीयू, एआईडीएमके, अपना दल, एलजेपी, एनएनपी, निषाद पार्टी, एनएफपी और इसमें जो है एआईएनआर Congress, उस ऐसे 20 दल हैं। 20 दल मिलाकर के जो टोटल वोट होता है, जो टोटल वोट वैल्यू है राष्ट्रपति पद के लिए, वो दस लाख छियासी हजार चार सौ इकतीस है। अब इसका 50 परसेंट से ऊपर चाहिए तो जीतने के लिए। अब अभी तक जो एनडीए के पास है वो बहुमत दिख रहा है कि पाँच लाख पैंतीस हजार है, लेकिन ये परसेंटेज और अधिक होना चाहिए और तब जाकर के लगेगा कि भैया एनडीए का कैंडिडेट जीत पाने में बिल्कुल सफल हो जाएगा स्पष्ट रूप से। तो ये देखा जा रहा है जिस तरह से नॉमिनेशन करने के नाम पर अभी तक mamata banerjee दिखाई दे रही हैं कि वो विपक्ष को इस एकजुट करने में लगी हुई है। हालांकि अभी तक उन्होंने जो अपनी तरफ से नाम है वो कोई अभी सुझाया नहीं है, दो नाम सबकी तरफ से आए हैं। mamata banerjee ने कहा है कि जी हम सर्वसम्मति से तय करेंगे कौन हमारा ऐसा चेहरा होगा जो विपक्ष का चेहरा होगा राष्ट्रपति पद के लिए। तो mamata banerjee इस कयास में लगी हुई हैं। उनकी कोशिश है कि 2024 का जो लोकसभा का चुनाव होगा वहां mamata banerjee पीएम फेस बने, ये उनकी कोशिश है और उसका सेमीफाइनल mamata banerjee की तरफ से ये चल रहा है। हालांकि यहाँ आपको एक और बात बता दूं कि mamata banerjee ने जो 22 दलों की मीटिंग बुलाई थी उसमें Sharad Pawar जी ने जिस तरह से अपने को अलग किया, ये Sharad Pawar जी जो पिछला चुनाव राष्ट्रपति जी का हुआ है उसमें भी ये विपक्ष की तरफ से चेहरा थे क्योंकि सबसे सीनियर लीडर हैं और इसलिए माना जा रहा था कि उनके नाम पर सारा विपक्ष एक हो जाएगा। हुआ भी, लेकिन नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ कि हार गए।
जीते तो हैं नहीं। और इसलिए पिछले बार के चुनाव को याद करते हुए ये Sharad Pawar जी ने शायद एक बढ़िया कदम उठाया है। उनको समझ में आया कि एक अपमान कराने के बजाय बढ़िया ही है, मैदान से बाहर हो जाओ। अब देखना होगा कि जो ये mamata banerjee जी ने अभियान चलाया है कि वो कड़ी टक्कर देना चाहती हैं एनडीए को, इसके क्या परिणाम होते हैं थोड़े दिन में पता लगेगा। लेकिन इतना जरूर है कि कुछ दिन ही सही फारूक अब्दुल्ला को ये राष्ट्रपति पद के लिए नॉमिनेट कर रहे हैं। लेकिन हमें यह भी याद रखना चाहिए कि फारूक अब्दुल्ला के बयान कश्मीर को लेकर, धारा 370 को लेकर, आतंकवादियों को लेकर किस तरह से रहे हैं। जब से वो सीएम रहे या नहीं रहे, लेकिन हमेशा उन्होंने कहा कि ये जो केंद्र सरकार है ये आतंकवादियों के मानवाधिकारों की बात क्यों नहीं करती। और इस तरह से आपको बताएं, ये हमेशा ये बात होती रही कि जो फारूक अब्दुल्ला हैं उनके बयानों को लेकर विवाद पैदा होता रहा है। अलगाववादियों से वो हमेशा लगाव वाले नेता रहे हैं और जिस तरह से उन्होंने धारा 370 को हटने के बाद में उन्होंने जो बयानबाजी की थी, मतलब वो ऐसा लगता था जैसे पाकिस्तान का जो प्रधानमंत्री है वो बयान दे रहा है, और हमेशा ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के हित में बयानबाजी कर रहे हैं। वो हमेशा ये कहते रहे हैं कि भारत में मुस्लिम डरा हुआ है, भारत के में डर का माहौल है। और आज वो राष्ट्रपति पद के लिए यदि नॉमिनेट किए जाते हैं और ऐसा एक व्यक्ति जो पाकिस्तान की तरफ झुकाव रखता हो, एक सीएम रहते हुए, वो कल को राष्ट्रपति बन जाएगा, तो क्या उससे उम्मीद आप कर सकते हैं? तो ये एक विपक्ष के पास दिखाई दे रहा है कि किस तरह के लीडरों की एक जमात है कि जो देश विरोधी गतिविधियों में ज़्यादा लगे रहते हैं। लगता है एनडीए के पास ऐसे ही नेताओं का अंबार है। mamata banerjee को देख लीजिए, वहां उन्होंने किस तरह की बातें की कि सीएए लागू हो गया तो गृह युद्ध हो जाएगा, एक भी बंदे को निकलने नहीं देंगे। मतलब कुल मिलाकर के एक ऐसी ये जमात है जो हमेशा हमने देखा है कि ऐसी भाषा बोलेंगे जो अमर्यादित हो, देश के विरोध में हो। इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करने वाले नेता एक साथ इकट्ठे हुए हैं। और अब राष्ट्रपति पद के लिए जो ये मारामारी चल रही है, देखना होगा कि इस राष्ट्रपति चुनाव में कोई एक ऐसा व्यक्ति चुन करके हमारे देश का राष्ट्रपति बनता है जो वाकई में भारत माता को अपनी मां मानता हो, इसके लिए अपना काम करता हो, या फिर कोई ऐसा व्यक्ति जो ये एनडीए टटोल रहा है, ऐसा कोई व्यक्ति चुनना, उसको आगे लाएंगे ये कि जो हमेशा विवादों में घिरा रहा हो। तो कुल मिलाकर के ये जो चल रहा है इसमें Congress का भी जो इस समय आप देख रहे हैं ईडी में घिरे हुए हैं गांधी परिवार, और ये जो गांधी परिवार है जिसके घिरते ही लोगों को सड़कों पे उतारना, बहानेबाजी करना, ये सब हमने देखा है। लेकिन फिलहाल राष्ट्रपति पद का जो चुनाव है वो बहुत दिलचस्प हो गया है देश में। और अब ये कहा जा सकता है कि जो चुनाव एनडीए के लिए अभी तक ये दिख रहा था कि एनडीए बड़े आराम से अपने कैंडिडेट को जिता ले जाएगी, थोड़ी मुश्किल आती दिखाई दे रही है। लेकिन मध्य प्रदेश से जैसे हमने देखा कि कई सारे विधायक वो भारतीय जनता पार्टी में आए। अब ये देखा जा रहा है कि इसके पहले जरूर कोई ना कोई करिश्मा ये जेपी नड्डा जी करेंगे इस चुनाव के पहले पहले। अभी हालांकि बहुत कम समय बचा है, लेकिन माना यह जा रहा है कि अभी भी कुछ ऐसे छोटे दल हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी के टच में हैं और वो भले ही वहां जो है रहेंगे, लेकिन वोट वो एनडीए के कैंडिडेट को करेंगे। क्योंकि यहां आपको एक और बात बता दूं, राष्ट्रपति चुनाव में जो गाइडलाइन है वो पार्टी का व्हिप यहां नहीं चलता है, क्योंकि आम चुनाव आप देखते हैं कई बार तो जब उसमें पार्टी व्हिप जारी कर देती है, उसके उल्लंघन पर पार्टी कार्रवाई करती है। लेकिन यहाँ राष्ट्रपति चुनाव में कोई भी व्यक्ति, चाहे वो एमपी हो या एमएलए, अपनी मर्जी से अपनी अंतरात्मा की आवाज़ पर किसी भी कैंडिडेट को वोट कर सकता है, उसके ऊपर व्हिप लागू नहीं होता है। तो ये देखना होगा, बड़ा दिलचस्प होगा कौन-कौन लोग ये जो है चाहेंगे कि एनडीए का कैंडिडेट जीते और एनडीए का कैंडिडेट कौन होगा ये भी अपने आप में अभी रहस्य बना हुआ है। लेकिन जो दो नाम सबसे आगे समझ में आते हैं वो आ रहे हैं आरिफ मोहम्मद खान जो कि केरल के राज्यपाल हैं, और एक मुख्तार अब्बास नकवी जो भारत भाजपा के पुराने लीडर हैं। लेकिन मोदी जी की स्टाइल हमेशा चौंकाने की रही है और इसलिए हो सकता है मोदी जी इस बार भी देश को चौंकाएं। वंदे मातरम।